प्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए इससे आपको मेरे हर नए वीडियो की जनकरी सबसे पहले मिलेगी बारिश का सीजन चल रहा है और अभी मार्केट में इस तरह से बुट्टे बहुत आ रहे हैं मकई आज हम इन भुट्टो से बनाएंगे भजिये बुट्टे के भजिये बनाने जा रही हूँ आज में इसको हम किस तरह से बनाएंगे दिखाती हूँ आपको इसमें सबसे पहले हमको इस तरह से बुट्टे को साफ कर लेना है उसके छिलके को निकालके और इन भुट्टो को हम एक किस्नी में खिसेंगे यह चार मकाई थे मेरे पास चार भुट्टे थे चारो को मैंने इस तरह से घीस के ले लिया है यह मेरा घीसन तैयार है यह देखिए इस तरह से को अठीसे लिया है यह भुट्टे को इस तरह से कीच के मैंने एक बरतन में निकाल लिया है अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले पहले इसमें थोड़ा बैसर मिला देते हैं बाद में इसमें मसाले बुट्टे का यह जो मिक्स है हमारा इसमें आप मिला देती हूं में बैसन यह मेरे पास बैसन जितना हमारे बुट्टे का किसन होता है उतना ही हम लगबग इसमें बैसन डालते हैं मेरा लगबग 3 कटोरी जितना बुट्टे का किसन था उतना ही मैंने इसमें बैसन भी डाल दिया है जरूद है तो आप इसमें थोड़ा पानी का यूज़ करेंगे. जरूद नहीं है तो पानी पानी डालने के कोई जरूद नहीं है जरूद नहीं है. बेशन को देख मिक्सकरी इस तरह से बड़े म prett किसर में अच्छे से मिक्स कर दिया है इसमें डालेंगे इसमें कुटी वी सोब बहुत अच्छी लगती है, यह मेरे पास एक चमब सुखा धनिया, उसको भी मैंने अखे बीस्ते सुखे धनिया के, उनको भी मैंने इस तरह से मोटा मोटा कुट लिया है, वो भी इसमें डाल रहे हूं, यह मेरे पास एक काली मिच का पाउडर, यह मेरे पास चार हरी मिर्च, इनको मिक्सर में बस एक बार चला लेंगे, मोटी-मोटी और वही इसमें डाल देंगे, यह हरी मिर्च का पेस्ट मेंने तयार कर लिया है, यह से बड़ी-बड़ी हरी मिर्च को कूट लिया है, वो भी मैं यहां पर इसमें डाल रहे हूं, अब यहां पर इसमें डालूंगी हरा धनिया, बारी कटा हुआ, इस तरह से, अब हम यहां पर डालेंगे इसमें नमक, यह इसमें डाल रही हुँ अब इस सब मसालों को हम इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे यहां पर इस बेटर में में डाल रहे हुँ एक चमश शकर थोड़ी से शकर इसमें अगर रहती है तो बहुत अच्छे लगते हैं यह मकाई के भुट्टे बजिये अगर आपको नहीं पसंदे शक्कर डालना तो शक्कर के बिना भी बनाए जा सकते हैं इस तरह से अब हम इसमें शक्कर को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस बेटर को हम थोड़ा सा आठ गस बार इस तरह से फेट लेंगे इससे इस सप्ट बनेंगे और बहुत अठीज़ बनेंगे तो आप भी इस स्टेप को ज़रूर फॉलो कीजिए इस तरह से जब हम फेट लेते हैं इस बेटर को तो आमारे बज़े बहुत सॉफ्ट बनेंगे अगर आपको इसमें ज़रुत लगे तो आप पानी का यूज किजिए बना सकते हैं हमारे यहां पर यह अमेरिकन कोन आते हैं इन में बहुत पानी होता है इसलिए इसमें अलग से पानी की जरुत नहीं है इसलिए मैं नहीं डाल रहे हूं अगर आपके बुट्टो में मोश्चर थोड़ा कम है और पानी की ज़रूत है तो आप पानी का यूज़ कर सकते हैं इसकी कंसेस्टेंसी हमको इस तरह की चाहिए देखिए इस तरह की अब उन बनाते हैं इसके भजीए अब बनाते हैं इसके तरह को अच्छा गरम तेल चाहिए बज़े डा चोड़ने के लिए अब आए है मैं आए बनना लेते हैं इसके हैं तरह से है मिर का है है कि अ बज्चा बजिए छोड़ते जाएं तेल में है कर देंगे मीडियम कर देंगे मीडियम फ्लेम पेने होने देंगे अच्छे से फ्राइट तीन चार मिनट हो गए हैं इनको इसी तरह से मीडियम गेस पे मुझे फ्राइ करते हुए इन्हें लगाता हिलाते हुए मैं फ्राइ करें देखे कितने अच्छे बोल बजिये बने हैं एक मिनिट फोड़ा सा और समय लगेगा अभी इसको बनने में यह बजिये थोड़े से क्र इसे से यह देखिये गर्व में इनको नेकाल लेते हैं इस तरह से फोड़ा सा तीशु पेहबल पे मिनिकाल लेकिक हुए अब मुए कर बादि इसी तरह से जराए कर लेते हैं कि बढ़िया बोल बजिय चोड़ने हैं हमको इस तरह से तरह देखें के अगर हम इस तरह सब भजी एक साथ चोड़ देते हैं पूरे तेल में तो हमारे बहुत सारे बजी कम तेल में ही फ्राइब हो जाते हैं इस तरह से यह देखिए जब भजी फ्राइब करें तब इस तरह से बीच में जगे ना छोड़े जितनी भी जगे होती है वो पूरी जगे इस तरह से बढ़े ताकि क्या है आपका कम समय में ज्यादा बजी एक साथ फ्राइब हो जाएंगे देखिए हमारा दूसरा बेज भी फ्राइब हो गया है बजी का इस तरह से देखिए निकालते हैं इनको पर दूसरा निकाल देखिए हमें एक साथ यह देखिए अब अब जाए जाए निकाल देखिए यह देखिए यह देखिए त्वी बजीय यहां पर मेरे फ्राय हो गए हैं यह देखिए कितने अच्छे बजीय बने हैं एकदम गोल गोल मस्त शॉफ्ट और बाहर से जितने क्रिस्पी है यह देखिए बहुत अच्छा टेक्स्चर है बजीय का बहुत टेस्टी तीखे मीठे चटपटे बहुत बढ़ीय बुट्टे के बजिये बनके तयार हुए हैं, आप भी अपने किचन में इस तरह से बुट्टे के बजिये जरूर बनाएं और फेमेली के साथ एंजॉय करें, दिखाती हूँ मैं बुट्टे को बजिये को सर्व करके आपको, तीकी और मीठी चटनी के साथ सर्व किये हैं मैंन अपनी साधारन चटनी है हरी जो हरे धनिये नीम्बू और हरी मीक्स में ने बनाई हैं आप अपनी फेमिली के साथ बनाए खाएं और एंजॉय करें